महीना बड़े शुभ योगों का रचनात्मक कार्य करने का, ना किसी से प्रतियोगिता हो, ना किसी से आगे जाने की मनीषा हो, हो तो केवल स्वयं को सिद्ध करने की इच्छा हो। यह बात धनु राशि के जातकों ने इस महीने मुख्य रूप से ध्यान में लेनी चाहिए। एक लक्ष्य निर्धारित कर उस अनुसार मार्ग कर क्रमण करने वाले लोगों के राशि के रूप में धनु राशि की विशेष पहचान है और यह अत्यंत विशेष बात है, ऐसा हम कह सकते हैं। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अप्रैल 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम धनु राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है, हम विभिन्न दृष्टियों से यह महीना आपके लिए कैसा रहेगा यह सदैव बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है यह बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। धनु राशि के स्वामी गुरुदेव पंचम स्थान में विराजमान है। कुंडली का पंचम स्थान क्रिएटिविटी का स्थान होता है। साथ ही यहाँ से गुरुदेव ने आपके लिए धर्म त्रिकोण पूरा किया है, जिस कारण आपका व्यक्तित्व अत्यंत सकारात्मक पद्धति से विकसित हुआ है। सकारात्मक पद्धति से प्रगति होना, पढ़ाई में सफलता प्राप्त करना, लक्ष्य निर्धारित करने के बाद उसे पूरे करने के लिए परिश्रम करना, ऐसी सभी चीज़ें आपके व्यक्तित्व में निर्माण हुई है। इसलिए इस काल का सदुपयोग करें। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो धनु राशि के लिए शनिदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश है। शनिदेव इस काल में तृतीय स्थान अर्थात धन के धन स्थान में विराजमान है। भावात भावम नियम के अनुसार यह अत्यंत शुभ स्थिति मानी जाती है। विशेष बात है कि आपके पंचमेश मंगल देव भी वहीं पर आए हैं। शनि और मंगल दोनों भले ही शत्रु हो, लेकिन दोनों को कुंडलियों का तृतीय स्थान अच्छा लगता है, जिस कारण इन सभी दृष्टियों से आपको अत्यंत शुभ प्रभाव प्राप्त होने वाले हैं। इस समय का पूरा लाभ लीजिए। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो धनु राशि के लिए पुनश्च शनिदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके परिश्रमेश भी है।
वे आपके परिश्रम स्थान में विराजमान है। जैसा मैंने पहले कहा, वहाँ पंचमेश मंगल भी उपस्थित है। उन दोनों को कुंडली का तृतीय स्थान विशेष रूप से अच्छा लगता है। परिणाम स्वरूप इस काल में आपके परिश्रम को उचित दिशा प्राप्त होगी, लेकिन साथ ही किसी कार्य में अचानक चूक होना, ऐसे दो विरुद्ध प्रभाव आपको प्राप्त होंगे। उस संदर्भ में थोड़ा सावधान रहे। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों के लिए इस काल में वास्तु के शुभ योग निर्माण हुए हैं। फिर भी वास्तु लेते समय या व्यवहार करते समय सोच समझकर निर्णय ले, यह सलाह दी जाती है, क्योंकि इस काल में वास्तु के शुभ योग और साथ ही फंसाए जाने के योग भी निर्माण हुए हैं। उसके अलावा आपको अपनी माता जी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। घर की सुख शांति भंग हो सकती है, इसलिए उस दृष्टि से जागरूक रहे, ये सलाह दी जाती है। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों के लिए महीना सफलता प्राप्ति का कहा जा सकता है। पढ़ाई में आपको बड़ी सफलता प्राप्त हो सकती है। संतति का आज्ञाकारी बनना, पढ़ाई में सफलता प्राप्त करना, ऐसे कई शुभ प्रभाव आपको प्राप्त होने वाले हैं। इष्टदेव आपको आशीर्वाद देंगे। संतति अंत में संतति होती है, बालिशता मस्ती करने की उनकी आयु होती है। उस अनुसार इस महीने उनकी बालिशता थोड़ी बढ़ने वाली है, इसलिए उन्हें नज़रअंदाज करना चाहिए, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो इस काल में आपका स्वास्थ्य सामान्य रूप से अच्छा रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा। प्रतियोगिता में आपके लिए सफलता के अवसर बढ़ने वाले हैं, अर्थात परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो और आपका पक्ष उचित हो तो उसमें भी न्याय मिलने की संभावना अधिक रहेगी। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये महीना आपके लिए शुभ कहा जा सकता है, उसका पूरा उपयोग करें। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों को इन दोनों मोर्चों पर सकारात्मक सफलता प्राप्त होगी। आप लक्ष्य निर्धारित कर मार्गक्रमण करते हैं। राशि स्वामी पंचम स्थान में विराजमान है, जिस कारण नौकरी हो या व्यवसाय हो, आप विशेष सफलता प्राप्त करेंगे। इसलिए ये काल आपके लिए शुभ है, उसका पूरा लाभ उठाइए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों के लिए इस काल में कई शुभ संकेत निर्माण हुए हैं।
उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो आपके राशि स्वामी गुरुदेव पंचम स्थान में विराजमान है, जिसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। शनिदेव का तृतीय स्थान का गोचर आपके लिए बड़ा शुभ रहता है। सामान्य रूप से अन्य किसी भी स्थान में विराजमान शनिदेव धनु राशि को अशुभ परिणाम दे सकते हैं, लेकिन तृतीय स्थान में विराजमान शनिदेव आपको लाभ प्रदान करते हैं। उससे भी बड़ी बात है कि आपके चतुर्थ स्थान में विराजमान शुक्रदेव द्वारा मालव्य राजयोग निर्माण हुआ है, उसे भी हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। ऐसे कई शुभ संकेत इस महीने आपके लिए निर्माण हुए हैं, उनसे आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो धनु राशि के कर्मेश स्वस्थान से अष्टम स्थान में गए हैं, अर्थात आप कर्म करेंगे, पूरी ईमानदारी से कर्म करेंगे और उसमें बाधाएं भी निर्माण होगी। विशेष बात है कि आपके कर्म स्थान में केतु ग्रह विराजमान है, उसका धर्म बाधाएं निर्माण करना है। कर्म में भले ही बाधाएं निर्माण हो, लेकिन उन्हें दूर अवश्य करेंगे, क्योंकि आपका लक्ष्य निर्धारित होता है और कार्य की दिशा भी निश्चित होती है। वही आपके लिए उपयुक्त रहेगा, उचित लाभ प्राप्त होगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों के लिए ये महीना बड़ा लाभकारी कहा जा सकता है। लाभ के कई योग निर्माण हुए हैं, क्योंकि आपके लाभेश शुक्रदेव सुख स्थान में उच्च अवस्था में विराजमान है, जिस कारण इस काल में आपको कई लाभ प्राप्त होंगे। वे आपके लिए दीर्घकालीन भी रहेंगे। वास्तु से, वाहन से आपके लिए लाभ योग निर्माण होने वाले हैं, इसलिए इस काल का पूरा उपयोग करें ताकि अधिक से अधिक लाभ आपको प्राप्त हो सके। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो धनु जातकों के लिए इस काल में लंबी यात्रा के भरपूर योग निर्माण हुए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यात्रा आप नौकरी के लिए, व्यवसाय के लिए, पढ़ाई के लिए करने वाले हैं, उससे आपको दीर्घकालीन लाभ भी प्राप्त होने वाला है। पढ़ाई पर किया गया खर्च उचित माना जाता है। पढ़ाई पर जब आप उचित काल में उचित मात्रा में खर्च करते हैं तब भविष्य में उससे लाभ प्राप्ति होती है, इसलिए यह खर्च आप अवश्य करें, उन्नति साध्य करें, यह सलाह दी जाती है। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से धनु जातकों के लिए दो, ग्यारह और बीस ये दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ रहेंगे।
साथ ही 9, 18 और 27 ये दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो यह मानसिकता बना ले आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता वृद्धिंगत करने का उनमें सामर्थ्य होता है। उन उपायों में क्रिस्टल का भी समावेश रहता है। उस अनुसार अप्रैल महीने के उपायों का विचार करें तो धनु राशि के लिए रेड जेस्पर ब्रेसलेट परिधान करने का उपाय सूचित किया जाता है। यह ब्रेसलेट परिधान करने वाले विद्यार्थियों को परीक्षा में सफलता प्राप्त होती है। रेड जेस्पर ब्रेसलेट परिधान करने के संदर्भ में ऐसा कहा जाता है कि यह रत्न शारीरिक मजबूती, ऊर्जा, स्टैमिना और एकाग्रता को बढ़ाता है। यदि आप किसी खेल से जुड़े हैं तो उसमें आपको अधिक परिश्रम करने पड़ते हैं। ऐसी स्थिति में इस ब्रेसलेट को धारण करने से थकान कम लगती है। साथ ही रेड जेस्पर ब्रेसलेट बड़ा स्टाइलिश है। इसे धारण करने से जीवन में सकारात्मकता निर्माण होकर भाग्य में वृद्धि होती है। आप निराशा के शिकार हो तो वह भी दूर होती है। रेड जेस्पर मंगल का अशुभ प्रभाव कम करता है। भय कम होकर लड़ने की शक्ति मिलती है। यह रत्न पर, परिधान करने वाले विद्यार्थियों को प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलती है। तनाव कम होकर दीर्घायु प्राप्त होती है। यह ब्रेसलेट मंगल के होरा में, अर्थात पहले होरा में, मंगलवार को मंगल के होरा में धारण करें। धरणी गर्भ संभूतम विद्युत क्रांति समप्रभम कुमारम शक्ति हस्त तम मंगलम प्रणमाम्यहम। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप कर आप यह ब्रेसलेट परिधान करें, इसके शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए अप्रैल 2024 कैसा रहेगा, यह समझने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में हर हर ज्योतिष, घर घर ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।